हेलो केट्स, गुट मॉर्णिंग, उन्डे सब्जेक्ट इस जिक्टे और राल स्मॉल भूक्ट, टोपिक इस मिल्क रिप्रेशन, उस दिन हमने को हमारी ये डेरी ये फूट की बूक्स में सबसे पेले क्या देखा था हमने, डेरी, डेरी यानी मिल्क, अलग-अलग कंटेनर म हमने ये मिल्क देखा था ना, मिल्क यानी डेरी और मिल्क में से जो बनता है उसे क्या बोलते हैं, डेरी प्रोडक्ट, डेरी प्रोडक्ट में क्या देखा था हमने, कर्ड, बटर, क्रीम, घी, चीज, और पनीर, ये सब देखा था ना, तो आज हमें क्या देखेंगे, मिल् मिल्क प्रिप्रेशन, दूद में से जो चीजे बनती है है न, उसमें हुम ये आडेंटिफाइ करेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले क्या बनता है मिल्क में से, खीर ममा बनाती है ना अंदर जो चावा लाते है अच्छे से ये dry fruit डालती है ना खाते हो ना ये खीर देन पेड़ा पेड़ा अब लोग खाते हो ना पेड़े देन hot coffee coffee बनती है milk में से then cold coffee ये दोनों coffee है hot coffee and cold coffee then tea और क्या बनता है? चोकलेट्स, आप सब की फेवरेट्स है ना? चोकलेट्स देन? आइस्क्रीम, वाव, यम्मी याँ कितना कलर फूल है यह आइस्क्रीम? मिल्क में से बनता है, ये भी हाँ देखो, कौन-कौन से कलर की यह केंडी है ग्रीन यलो पिंक और यहां पे यह स्कूप में है कप में यह हुए न यह स्कूप वो भी अच्छे से कलरफूल है यह पिंक वाइट ब्राउन यह कुई सा फ्लेवर है स्ट्रोबेरी वेनिला एंड यह चोकलेड तो यह भी आइस क्रीम भी मिल्क में से बनता है देन कुल्फी एंड मिल्क शेक तो देख लिया न हमने जो दूद में से जो चीज़े बनती है न उसे क्या बोलते हैं मिल्क प्रिपरेशन तो चलो एक बार रिविजन करते हैं पहले क्या बनता है खीर पेड़ा होट कोफी गोल्ड कोफी टी चोकलेट्स आइस क्रीम कुल्फी एंड मिल्क शेक तो समझ मादे न सबको मिल्क प्रिपरेशन किसे बोलते हैं तो आप यह हम आपकी बुक में रिविजन करना ठीक है बाबाई